हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक diplomacy, कूटनीति। इसके अंदर हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं कूटनीति क्या होती है, कूटनीति और विदेश नीति क्या है, और इसके अंदर जो मेन एजेंट होते हैं वो क्या होते हैं, कूटनीति के उद्देश्य क्या है, ट्रैक diplomacy क्या होती है, कूटनीति कितने प्रकार की होती है, और भारत की जो वैक्सीन कूटनीति अभी अभी है वो क्या है, और फाइनली फाइनली जो राष्ट्रवाद, वैक्सीन राष्ट्रवाद की बात की गई है वो क्या है। Diplomacy, देखिए diplomacy क्या है। एक्चुअली diplomacy दो या दो से अधिक देशों के बीच में किया जाता है, और इसमें diplomacy में एक्चुअली होता क्या है कि ऐसा प्लान तैयार किया जाता है, इस तरह से सामने वाले के ऊपर प्रभाव डाला जाता है ताकि हम अपना हित पूरा कर लें, जो हमारा इंटरेस्ट है उसको हम पूरा कर लें। तो सामान्यतः एक देश दूसरे देश के साथ ये काम किया करते हैं, ठीक है, और अपनी बातों को मनवाने की कोशिश करते हैं, इसको diplomacy कहते हैं। और जिसका diplomacy जितना अच्छा होगा, जितना मजबूत होगा, वो देश सामने वाले देश पे उतना ज़्यादा इम्पैक्ट या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इन सब पे ज़्यादा इम्पैक्ट डाल पाएगा। इसके लिए आप कहोगे diplomacy क्या वैसे ही एकदम आप पोलाइट रहोगे और diplomacy से काम चल जाएगा, diplomacy मजबूत होगी तो नहीं। उसके लिए आपके अंदर स्किल भी होना चाहिए, आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, और इसके अलावा आपकी उस तरह की शार्प बुद्धि के साथ साथ आपके पास पावर और पैसा दोनों ही होना चाहिए। आप एक मजबूत स्टेट के रूप में होने चाहिए, आपकी आर्मी मजबूत होनी चाहिए, आपका जो स्पेस टेक्नोलॉजी है वो मजबूत होना चाहिए, डिफेंस मजबूत होना चाहिए, आपके पास अच्छी खासी अर्निंग हो, तो उसके बाद जीडीपी अच्छी हो, पर कैपिटा इनकम या नेशनल इनकम अच्छा हो, तो तब जाके आप किसी भी सामने वाले पे इम्पैक्ट डाल सकते हैं। जस्ट बस ऐसा ही समझिए कि आपके सामने एक बड़ा बिजनेसमैन आता है और आपके सामने एक स्टूडेंट आता है, तो स्टूडेंट की वैल्यू कम होगी, उस बिजनेसमैन की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी। यही कूटनीति में भी काम आता है। ये कई तरीके से किया जाता है। कूटनीति जो होती है ना, वो कई तरीके से की जाती है। दोस्ती के रूप में हम एक दूसरे देश के साथ अलग-अलग तरह के रिलेशन स्थापित करते हैं। इसके अलावा cultural, cultural, social, economical, political जो हित है उसको पूरा करते हैं। अभी देखो, जैसे अभी आ, जब कोविड की सिचुएशन आई है तो बहुत सारे देश में इकोनॉमिकल क्राइसिस आई है। अभी वैक्सीन को लेकर बहुत कमी है, दवाई को लेकर बहुत कमी है। भारत लगातार इसकी आपूर्ति करता रहा है, तो जिसको भी भारत ये चीज़ अगर देंगे देगा तो वहाँ के लोग और वहाँ की सरकार में भारत के प्रति एक अच्छी इमेज बनेगी। तो ये भी diplomacy का आधार है। नेपाल के अंदर नेपाल के अंदर क्या होता है, कल्चरल भी है, इकोनॉमिकल भी है, पॉलिटिकल भी है।
अब सोशल भी है, वहाँ के लोग एक दूसरे से काफ़ी कनेक्ट हैं, शादी ब्याह से लेके सारा रिलेशन होता है। कल्चरल हम लोग एकदम क्लोज हैं नेपाल के। इकोनॉमिकल में जब भी कुछ ऐसा होता है तो इंडिया सबसे पहले मदद करती है और हमेशा से करती आई है। पॉलिटिकल तो बाउंड्रीज हम लोग शेयर करते ही हैं। तो इसीलिए कूटनीति कई प्रकार से की जाती है। अब सवाल है कूटनीति और विदेश नीति। एक्चुअली कूटनीति के द्वारा ही विदेश नीति तैयार होती है और दोनों ही एक सिक्के के दो पहलू हैं। मतलब किसी भी देश को अपना बेनिफिट, अपना हित की पूर्ति करना है तो वो विदेश नीति के आधार पे होती है और विदेश नीति कोई तभी सफल हो पाएगी, समझिए इसको, आपकी जो फॉरेन पॉलिसी है तभी सफल हो पाएगी जब आपकी diplomacy जो पॉलिसी है वो मजबूत हो। यानी आप अलग-अलग देशों के साथ आपका रिलेशन काफ़ी अच्छा हो, बॉन्डिंग काफ़ी अच्छी हो, आपका इम्पैक्ट वहाँ पे काफ़ी अच्छा हो, तो आप उनके साथ अपने विदेश नीति को, फॉरेन पॉलिसी को भी अच्छे से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे अहम है। इसके बाद एक और एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल जैसे अभी चीन ने क्या किया, श्रीलंका को 1.2 अरब डॉलर का कर्ज दिया और हम्बनटोटा बंदरगाह ले लिया लीज पे। तो ये क्या है, ये इकोनॉमिकल diplomacy का एग्जाम्पल है। अब diplomacy जो होती है उसके बीच में एक्टर्स होते हैं, इसको भी आपको जानना जरूरी है। एक्टर्स होते हैं, एक्टर्स के अंदर क्या क्या आएंगे, एक तो, एक तो स्टेट एक्टर होगा, एक नॉन स्टेट एक्टर होगा। तो स्टेट यानी राज्य और नॉन स्टेट मतलब गैर राज्य। तो स्टेट एंड नॉन स्टेट दोनों एक्टर मिलके diplomacy तय करते हैं, उसको प्रभावी बनाते हैं। इसके अंदर जो स्टेट एक्टर है इसकी आ, आ, इसका इंपॉर्टेंस अब पहले के तुलना में नहीं रहा, धीरे धीरे कम होता जा रहा है। स्टेट एक्टर्स के अंदर यानी राजकीय अभिकर्ता के अंदर राष्ट्रों के बीच में, उनके ऑफिशियल अधिकारियों के बीच में, उनके शीर्ष के नेताओं के बीच में जो फॉर्मल तरीका होता है वो उसको हम कहते हैं स्टेट एक्टर्स के बीच में किया गया कूटनीति। यानी हमारे प्रधानमंत्री पाकिस्तान के प्रधानमंत्री से, अमेरिका के प्रधानमंत्री से मिल रहे हैं, वहाँ के फिनांस कमीशन, कमीशन, फिनांस मिनिस्ट्री हमारे यहाँ से मिल रही है। तो ये क्या हुआ, स्टेट, स्टेट एक्टर्स है जिनके बीच में डायलॉग्स हो रहे हैं, जिनके बीच में सम diplomacy डेवलप हो रही है। दूसरा होता है नॉन स्टेट एक्टर्स। अभी इसका इंपॉर्टेंस लगातार बढ़ता जा रहा है। नॉन स्टेट एक्टर्स में वो सारे आ जाएंगे जो सरकारी नहीं है, ऑफिशियल नहीं है, जैसे आम नागरिक, जैसे भारत और नेपाल के आम नागरिक के बीच में एक बाउंडिंग है।
उसके अलावा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, अलग-अलग इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बातें करती हैं, जैसे भारत के अंदर है, अमेरिका के अंदर है, पाकिस्तान के अंदर है, उनके बीच में सिविल सोसाइटी जो है वो आएगी, एनजीओ, मल्टीनेशनल कंपनी, उसके बाद मीडिया। अब मीडिया क्या करेगी, पाकिस्तान के बारे में अच्छा बताएगी, भूटान के बारे में अच्छा बताएगी, और वहाँ का जो मीडिया है वो भारत के बारे में अच्छा बताएगा, भूटान का मीडिया भारत के बारे में अच्छा बताएगा, china के बारे में ख़राब बताएगा। तो आम लोगों के बीच में भी धारणाएं बनती है, तो ये भी एक अच्छा बाउंडिंग तैयार करता है, दैट इज़ ये मीडिया हो गया। उसी तरह से ह्यूमन राइट कमीशन, तो ये सब के बीच में जो डायलॉग्स होते हैं और जो भी diplomacy एस्टेब्लिश्ड की जाती है वो क्या होती है, नॉन एक्टर होती है। लाइक क्रिकेट, क्रिकेट diplomacy, ये नॉन एक्टर diplomacy है। खेल के थ्रू हम आम लोगों को और ख़ास लोगों को कनेक्ट करते हैं। अब सवाल है कि diplomacy क्यों की जाती है, उसका उद्देश्य क्या है। तो सबसे पहला कि diplomacy की जाती है क्योंकि इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शक्ति संतुलन बनाए रखना है, यानी आपको भी एक पावरफुल पोजीशन होल्ड करना है, ये भी जरूरी है, अदरवाइज दो पोल में तो बट ही गए। अब मल्टी पोल इसलिए हो रहा है कि सबकी कूटनीति मजबूत हो गई है अपने, और इसके बीच में अपना जो नेशनल हित है उसको, उसकी भी रक्षा करनी है, उसको भी बढ़ाना है। इंटरनेशनल लेवल पे मजबूत उपस्थिति दर्ज करनी है। इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी, शांति एंड सुरक्षा के लिए भी एक बहुत ज़रूरी है, और अपनी विदेश नीति को प्रभावी बनाने के लिए भी आपको इसे, इसका यूज़ करना पड़ेगा। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कूटनीति के मुख्य लक्ष्य, ओके, ओके, ये ऐसे राष्ट्रीय हित की रक्षा करना, अखंडता और इकोनॉमिकल बेनिफिट प्राप्त करना। इसके अलावा के एम पणिक्कर के इस पे बहुत सारे नियम हैं, बहुत सारा इनका अपना है diplomacy के ऊपर, जिसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जैसे मान लो मित्र राष्ट्र के बीच में संबंध को मजबूत करना, अपने विरुद्ध दूसरे राज्यों का जो गुट बनता है उसको रोकना। जैसे भारत क्या कर रही है, पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के पेरीफेरी में जो भी लोग सपोर्ट कर रहे हैं उनको तोड़ रही है, या भारत उसके खिलाफ अपने आप को मजबूत कर रही है diplomacy के लेवल पे। तो ये भी एक कूटनीति का तरीका है। और मान लीजिए फाइनली कि हमको अब कोई उपाय मेरे पास नहीं है, इंडिया और china में लड़ाई होना ही होना है, तो भारत china को कैसे हराएगा, डायरेक्ट पॉसिबल नहीं है। तो और जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उससे भारत बात करेगा, और ऑर्गेनाइजेशन है उससे बात करेगा, और देशों को अपने सपोर्ट मिलेगा, और तब जाके आ, उस देश को कमज़ोर करने की कोशिश की जाएगी। तो ये भी कहा जाता है के एम पणिक्कर के अनुसार कि प्रभावशाली कूटनीति के बिना ना तो युद्ध लड़े जाते हैं और ना ही जीते जाते हैं। महाभारत से लेके जहां तक आप जाइए आप देखोगे कूटनीति ही कूटनीति थी, इसीलिए अलग-अलग राज्यों को मिला लिया जाता था और किसी और राज्य पे अटैक किया जाता था। और पूरा पीछे जाओगे तो आपको याद होगा भरत का भरत की लड़ाई, जहाँ पे द, दस एक तरफ थे और भरत एक तरफ था और भरत की जीत हुई थी, तो वो भी एक कूटनीति का ही एग्जाम्पल है। तो इस तरह से अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट वर्ड आएगा जिसका नाम है ट्रैक diplomacy. ट्रैक diplomacy का मतलब है कि अलग-अलग स्तर पे, अलग-अलग स्तर पे जो बातें होती हैं उसको हम ट्रैक diplomacy के अंदर डालते हैं। कैसे? और इसको मल्टी ट्रैक diplomacy कहते हैं। इसमें होता है कि विभिन्न राज्यों के द्वारा एक ही समय में कई तरीके से diplomacy की जाती है, फॉर्मल भी, इनफॉर्मल भी, औपचारिक भी, अनौपचारिक भी। ट्रैक वन बिल्कुल फॉर्मल है। ट्रैक वन उस diplomacy को कहते हैं जो सरकारी स्तर पे की जाती है, मंत्रियों के बीच में, जो सरकारी डेलीगेशन उनके बीच में, प्राइम मिनिस्टर्स, राष्ट्रपति, इनके बीच में। ट्रैक टू से कहानी बदलेगी। ट्रैक टू में नागरिकों के समूह, एनजीओ ऑर्गेनाइजेशन के बीच में अगर कोई इंटरनेशनल इशू है तो उसको सुलझाने की बात की जाती है नागरिकों के बीच में ट्यूनिंग बढ़ा के, ताकि वो सरकार के ऊपर भी दबाव डालें। ट्रैक थ्री क्या कहता है? ट्रैक थ्री कहता है कि जो भी इस तरह के व्यापारिक प्रतिष्ठान हैं उनके बीच में भी diplomacy अगर बढ़ेंगे तो इकोनॉमिक इंटरेस्ट के कारण जो विवाद है वो कम हो सकता है। ट्रैक फोर diplomacy सांस्कृतिक व्यक्तियों के बीच, भारत नेपाल, भारत भूटान, भारत बांग्लादेश, म्यांमार, तो यहाँ पे हम इसका यूज़ करते हैं। Track five research, educational process, इन सब तरीके से पॉलिटिकल संबंध या डिप्लोमेटिक संबंध स्थापित करना। जैसे अभी हम अपने पड़ोसी देश के कई सारे स्टूडेंट को स्कॉलरशिप देते हैं, मालदीव, भूटान, म्यांमार, कई सारे को हम स्कॉलरशिप देते हैं और हमारे भी बहुत सारे स्टूडेंट वहाँ पे जाते हैं। रिसर्च होता है, उसके अंदर उनका इन्वॉल्वमेंट होता है। तो ये सारे यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे सक्रियतावाद है। ट्रैक सेवन के अंदर क्या है? रिलीजियस एक्टिविटीज़, वहाँ जाके हमारे धर्म प्रचारक प्रवचन देते हैं, वहाँ के यहाँ आते हैं, तो इस तरह से इसको हम करते हैं। इतना नीचे जाने की जरूरत नहीं, ऊपर के दो तीन ही काफ़ी हैं। ट्रैक एट फिनेंशियल सहायता से। अब ट्रैक एट में क्या है, जैसे भारत नेपाल को, भारत भूटान को फाइनेंशियल सपोर्ट करता रहता है, ट्रैक एट diplomacy है। इसके अलावा ट्रैक नाइन मीडिया और अन्य कम्युनिकेशन मीडियम के माध्यम से, के माध्यम से एक्चुअली ट्रैक नाइन के अंतर्गत जो हमारी मीडिया है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है अलग-अलग देशों के बीच रिलेशन को सही से बताने और सुधारने के लिए। उसके बाद track one by five, one point five भी नया आया है। इसके अंतर्गत जो नॉन स्टेट एक्टर्स है उसके द्वारा अगर कोई संघर्ष चल रहा है, एक काफ़ी विवादित मुद्दा है, उसके समाधान के लिए, तो उसको एक नया नाम दिया गया ट्रैक 1.5।
अब है कि कूटनीति के कितने प्रकार हैं। देखिए, कूटनीति कई प्रकार की होती है, कूटनीति कई प्रकार की होती है। सबसे पहले सबसे पहले द्विपक्षीय या बहुपक्षीय यानी बायलैटरल, तो इसमें क्या है, या मल्टीलेटरल, मतलब बायलैटरल का मतलब है दो राज्य के बीच में, और बहुपक्षीय मतलब दो से अधिक अगर राज्य हैं तो उनके बीच में स्टेट या नॉन स्टेट एक्टर्स, उससे नहीं फर्क पड़ता, स्टेट के भी एक्टर्स हो सकते हैं, नॉन स्टेट के भी, उनके बीच में जो diplomacy होती है, जो वार्ताएं होती है, उसको इसके अंदर हम लोग ऐड करते हैं, ठीक है, उसको इसके अंदर ऐड करते हैं। दूसरा, औपचारिक अनौपचारिक, मतलब कि जो ऑलरेडी से पहले से तय किया हुआ है हमारे डिप्लोमेट के द्वारा, हमारे सरकारी ऑफिसर्स के द्वारा, जो या किसी के भी द्वारा जो पहले से नियम कानून बनाया गया है, उसके आधार पे अगर कोई बातचीत होती है तो वो फॉर्मल होता है। और रैंडम कुछ हो गया बिना किसी डिसीजन के, कहीं पे गए, गए और दो नेताओं के बीच में मुलाकात हो गई, उसी में कुछ बातें हो गई, तो वो जो होता है अनौपचारिक होता है, इनफॉर्मल होता है। शिखर सम्मेलन नाम सुनते होंगे, इसमें सिर्फ जो कोई भी देश के जो सबसे सुप्रीम हेड होते हैं, जो हेड होते हैं, उन्हीं के द्वारा, जैसे प्रधानमंत्री हो सकते हैं, राष्ट्रपति हो सकते हैं, उनके द्वारा वार्ता की जाती है। इसके अलावा भी, इसके अलावा भी कुछ और diplomacy है, लाइक गन बोट diplomacy. क्या होता है, हमारे पास बहुत अधिक सैन्य क्षमता है, मिलिट्री जो हमारी पावर है काफ़ी ज़्यादा है, और हम दबाव डाल के अपनी बात को मनवा लें। china अक्सर हाँ ऐसा करता है। डॉलर diplomacy, ये भी china अमेरिका खूब करती है। उसमें क्या है कि हमारे इकोनॉमिकल स्थिति बहुत मजबूत है और उस आधार पे हम कूटनीतिक संबंध स्थापित करते हैं। अभी china पूरे के पूरे डॉलर diplomacy पे डिपेंडेंट है एक तरह से, और कब डराने के लिए सैनिक क्षमता का भी यूज़ करता रहता है। तो यहाँ पे डॉलर diplomacy हो गया। क्रिकेट अक्सर हाँ भारत पाकिस्तान के बीच के लिए ये काफ़ी फेमस था, क्योंकि क्रिकेट कहीं होती है, कहीं भी क्रिकेट होता है तो दोनों ही देश के बहुत सारे लोग पहुंचते हैं, उनके बीच में एक बॉन्डिंग होती है, उसको देखने के लिए टॉप के बिजनेसमैन लीडर्स पहुंचते हैं, उनके बीच में भी इनफॉर्मल बातें होती है। उसी तरह से उपग्रह, हमारा सैटेलाइट सिस्टम मान लो बहुत मजबूत है, तो हम अपने आसपास के देशों को, जो कि तीसरी दुनिया के देश हैं या जिनको के पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है, उसको अगर हम इस तरह से सुविधा देंगे तो उनको भी लगेगा ये देश हमारे लिए बहुत सोच रहा है, और इसको उपग्रह कूटनीति कहते हैं। मीडिया, मीडिया के माध्यम से अच्छे रिलेशन अगर बनाना हो तो उसको हम मीडिया के तहत कूटनीति कहा जाता है। अब यहाँ पर सवाल है कि वैक्सीन कूटनीति, अब यहाँ पे ये सारा ऊपर के टॉपिक कॉमन टॉपिक हैं, कहीं पे भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये वाला करंट टॉपिक है क्योंकि कोविड के बाद क्या हुआ कि वैक्सीन की डिमांड बहुत बढ़ गई अचानक से। वैक्सीन ही की नहीं डिमांड बढ़ी, बल्कि हाइड्रो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन रेमडेसिविर, पैरासीटामोल की दवाई, ठीक है। तो इस तरह की ज़रूरत होने लगी और सब देशों को अचानक से ही ज़रूरत पड़ गई। तो कुछ ही देश ऐसे थे जो अपनी ज़रूरत के साथ साथ या अपनी ज़रूरत को कहीं ना कहीं थोड़ा कम करके भी और देशों की ज़रूरत पे ध्यान दिया। उसमें भारत सबसे नंबर वन पे है और अभी इसीलिए vaccine diplomacy काफ़ी चर्चा में आ गया। vaccine diplomacy क्या है? vaccine diplomacy के अंदर आ, अभी भारत का वैक्सीन मैत्री अभियान बहुत ही फेमस है। पड़ोसी देश और अन्य ज़रूरतमंद देशों को ये वैक्सीन अवेलेबल करवा के अपनी फॉरेन पॉलिसी को पूरा कर रहा है। भारत बड़े पैमाने में सौ नहीं सौ से एक सौ पचास से अधिक देशों को अलग अलग तरह से हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन, रेमडेसिविर और पैरासीटामोल की दवाइयाँ ये सब दे चुका है। यही नहीं, diagnosis kit, volunteer, ventilator, mask, दस्ताने ये सब भी ये दे चुके हैं। इवन ब्राज़ील, अमेरिका, इसराइल जैसे देशों को भी ये दवाइयाँ बड़े पैमाने पे दिया गया है। भूटान, मालदीव, नेपाल, म्यांमार, सेशल्स के अलावा कई और देश को दिया है। पाकिस्तान अभी इंक्लूड नहीं है क्योंकि इसने मांगा नहीं है। अब सवाल है कि भारत ने वैक्सीन कूटनीति क्यों अपनाई? देखो, इसका तो एक सामरिक महत्व है क्योंकि भारत नेबरहुड फर्स्ट की पॉलिसी पे काम करता है, अपने पड़ोसी देश के लिए सबसे पहले किसी भी विपत्ति में आगे आता है, वो भूकंप हो या कोई भी बीमारी हो। तो अभी कोविड एक बड़ा बड़ी बीमारी है, तो वहाँ पे अब इसके कारण इनका अपने पड़ोसी देश के साथ साथ हिंद महासागर के आसपास जो देश है उस पर एक बेहतर पकड़ बनेगी। चीन से तुलना अगर करें तो भारत बेहतर स्थिति में है क्योंकि चीन के द्वारा नेपाल, अफगानिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान से भी अभी वार्ता किया गया और इन्होंने कहा ठीक है हम आपको वैक्सीन देंगे, वैक्सीन देंगे, लेकिन पाकिस्तान के अलावा और जितने हैं वो चीन के वैक्सीन पे भरोसा नहीं कर रहे हैं और उनको ये भी पता है कि भारत जल्दी वैक्सीन पहुंचा देगा। तो इसके कारण चीन की जो वैक्सीन कूटनीति है वो भारत के सामने कमज़ोर पड़ रही है। भारत अभी दुनिया में, दुनिया की फार्मेसी के रूप में भी उभर रहा है। कैसे? सौ से अधिक देशियों, देशों को इन्होंने दवाई पहुंचाया है। भारत इस क्षेत्र में जो टीका है, वैक्सीन है, उसका सबसे बड़ा उत्पादक है और लगभग 60% वैक्सीन का उत्पादन भारत से ही हो रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट है। भारत की अभी लगातार सराहना हो रही है क्योंकि जहां पे पश्चिमी देश अपने अपनी बात कर रहे हैं, वहीं भारत अपनी भी बात कर रहा है, पड़ोसियों की भी बात कर रहा है और, और विकासशील और अल्प विकसित देशों की भी बात कर रहा है। इसके कारण भारत की काफ़ी सराहना हो रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट इसको भी समझ लीजिए, वैक्सीन राष्ट्रवाद क्या है? वैक्सीन राष्ट्रवाद उसे कहते हैं जिसके माध्यम से अलग-अलग देश अपने लिए कंपनियों से पहले ही समझौता कर लेती है और उस समझौते के बाद समझौता कर लेती है और उस समझौते के बाद, उस समझौते के बाद सबसे पहले वैक्सीन उनके या उनके नागरिकों को या उनके निवासियों को मिले, इसको सुरक्षित करती है, तो इसको वैक्सीन राष्ट्रवाद कहा गया है। अब चूंकि बड़े देशों के पास बहुत पैसे हैं, तकनीक है, तो वो अपने नागरिक को तो बचा लेंगे, लेकिन और जो कमज़ोर, इकोनॉमिकली कमज़ोर और हैं, तो वो लोग अपने आप को कैसे बचाएंगे? तो वैक्सीन राष्ट्रवाद से कम संसाधन वाले जो भी देश हैं उनको नुकसान उठाना पड़ता। लेकिन भारत ने इस वैक्सीन राष्ट्रवाद के सिस्टम को लगभग तोड़ दिया, क्योंकि इन्होंने उस लगभग सारे ज़रूरतमंद देशों को वैक्सीन अवेलेबल करवाया जो नहीं ले पाते। तो ये यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा तो वैक्सीन राष्ट्रवाद याद रखिएगा। अब अगला, भारत पड़ोसी देश ही नहीं, इसके अलावा और देशों को भी अवेलेबल करवाया है वैक्सीन। यहाँ पे भारत ने क्या किया, इंटरनेशनल लेवल पे वैक्सीन सहयोग को मजबूत किया है, क्योंकि भारत ने जो वैक्सीन की आपूर्ति की है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की जो समर्थित कोवाक्स है, समर्थित जो कोवाक्स है, उसी कोवाक्स के थ्रू इसने इसको वर्ल्ड में डिस्ट्रीब्यूट करवाया है। तो इस हिसाब से इसका काफ़ी इंपॉर्टेंस है। इसके अलावा अभी अमेरिका और चीन के बीच में वैक्सीन को लेकर शीत युद्ध तो चल ही रहा है बहुत समय से, वैक्सीन भी एक कारण उसके अंदर बन रहा था। इसके कारण इंटरनेशनल लेवल पे टीकाकरण में देरी हो रही थी, प्रोडक्शन रुक रहा था। तो भारत ने एक बड़े पैमाने पे टीके का उत्पादन किया और रिजल्ट ये निकला कि वैक्सीन कोल्ड वॉर, वैक्सीन शीत युद्ध जिससे का, का जो एक कारण बनता वो बच गया। तो ये सारा है। और भारत को उम्मीद है कि चीन जहां महामारी जनक के रूप में उभरा है, वही महामारी से राहत दिलाने के नाम पे भारत को आगे याद किया जाएगा। और चीन अभी भी भारत के पड़ोस में अपना प्रभाव बनाने में लगा हुआ है। ऐसे में नई दिल्ली की वैक्सीन डोनेशन, वैक्सीन डोनेशन जो है आम लोगों के अंदर आम के कारण आम लोगों की जो भावनाएं हैं वो भारत के साथ हो सकती है और इसका इम्पैक्ट हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे है जो आप आराम से लिख सकते हो। तो diplomacy क्या है आराम से लिखना, उसके बाद vaccine diplomacy और वैक्सीन राष्ट्रवाद, vaccine nationalism, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो आप इजीली इसको कवर कर सकते हैं।